नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। मेरे ख्याल से बीएड जितने भी स्टूडेंट को करना है उन्होंने अभी तक फॉर्म फिल कर चुका होगा और अपना तैयारी भी स्टार्ट कर चुके होंगे। जितना अधिक अच्छे से आप तैयारी करेंगे उतना अच्छा आपका परीक्षा जाएगा और उतना अच्छा आपको सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। उसी से संबंधित आज का ये वीडियो होने वाला है, जिसमें हम लोग previous year 2022 में पूछा गया क्वेश्चंस को देखेंगे, किस प्रकार के क्वेश्चंस previous year में पूछे गए थे। आज का सब्जेक्ट होने वाला है हिंदी। इसके बाद सारे सब्जेक्ट को कवर करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे, सामने के बेल के आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं previous year 2022 में हिंदी में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, हिंदी का ये क्वेश्चन सेट है। इसके बाद हम लोग इंग्लिश का देखेंगे। उसके बाद जो भी सब्जेक्ट होते हैं जो आपका सिलेबस में दिया गया है उसको एक एक करके हम लोग डील करेंगे। ये क्वेश्चन सेट है 2022 का। 2022 में हिंदी में किस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं उसको हम लोग डील करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, संबंध और अनुबंध डैश अव्यय के दो प्रकार होते हैं, संबंध सूचक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक या फिर इनमें से कोई नहीं। आप अगर खुद से आंसर देने का प्रयास करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके खुद से आंसर सोच सकते हैं या फिर कमेंट में लिख सकते हैं। उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो संबद्ध और अनुबद्ध समुच्चय बोधक अव्यय के दो प्रकार होते हैं। अव्यय से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, याद रखेंगे। अव्यय के मुख्य रूप से पांच भेद होते हैं: क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय और निपात अव्यय। ये पांच अव्यय होते हैं जिनसे क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पे जो उदाहरण दिए गए हैं, संबद्ध और अनुबद्ध किस प्रकार के अव्यय के दो भेद होते हैं, तो समुच्चय बोधक के दो भेद होते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, क्रिया विशेषण किसे कहा जाता है? वस्तुओं के विषय में विधान करने वाले शब्दों को, विधान करने वाले शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द, दो शब्दों या फिर वाक्यों को मिलाने वाले शब्दों को, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा विधान करने वाले शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द, अर्थात कि क्रियात्मक शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहा जाता है। क्रिया विशेषण बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। क्रिया विशेषण अव्यय का भाग है और क्रिया विशेषण में किसी भी प्रकार लिंग या फिर वचन या फिर कारक का प्रभाव नहीं पड़ता है। याद रखेंगे, क्रिया विशेषण में क्रिया विशेषण जो होते हैं वो वाक्य में क्रिया के पहले उपयुक्त होते हैं। तो याद रखेंगे, क्रिया विशेषण वैसे शब्द होते हैं जो क्रिया की विशेषता बताती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विधान करने वाले शब्दों या फिर क्रिया शब्दों के विशेषता बताने वाले शब्दों को हम लोग क्रिया विशेषण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। डैश शब्द का प्रयोग बहुधा किसी वाक्य, माफ कीजिएगा, बहुधा किसी विषय के कुछ उदाहरणों के पश्चात होता है। अमुक शब्द, अधिक, इत्यादि या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इत्यादि। कुछ उदाहरण देने के पश्चात हम लोग या तो इत्यादि का प्रयोग करते हैं या फिर आदि का प्रयोग करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि कुछ हम लोग उदाहरण देते हैं उसके पश्चात किस शब्द का उपयोग करते हैं, तो कुछ उदाहरण देने के पश्चात हम लोग इत्यादि शब्द का उपयोग करते हैं। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, शब्दों के पश्चात जो अक्षर या फिर अक्षर समूह लगाया जाता है उसे डैश कहते हैं। अव्यय, उपसर्ग, प्रत्यय या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रत्यय। शब्दों के बाद जो शब्दांश या फिर शब्द समूह लगाया जाता है, माफ कीजिएगा, जो अक्षर या फिर अक्षर समूह लगाया जाता है उसे हम लोग प्रत्यय कहते हैं। और शब्दों के पहले जो शब्दांश लगते हैं उसे हम लोग उपसर्ग कहते हैं। याद रखेंगे, शब्दों से पहले लगने वाले शब्द को हम लोग उपसर्ग कहेंगे और बाद में लगने वाले शब्दों को हम लोग अव्यय कहेंगे। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जिन वाक्यों में किसी कार्य के न करने या होने का कथन हो उन्हें डैश वाक्य कहते हैं। निषेधवाचक वाक्य, विधानवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य या फिर संदेशवाचक वाक्य। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए निषेधवाचक वाक्य। किसी वाक्य को न करने या फिर न होने का बोध जिसमें प्राप्त होता है उन वाक्यों को हम लोग निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब मुझसे दौड़ा नहीं जाता, यह वाक्य वाच्य का डैश उदाहरण है। किस वाच्य का उदाहरण है? कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा भाववाच्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन सी भाववाच्य। ठीक है, कर्तृवाच्य में जो क्रिया का फल है वो कर्ता पर पड़ता है। कर्मवाच्य में जो सकर्मक क्रिया होता है उसका फल हमको कर्म पर देखने को मिलता है, इसीलिए इसको हम लोग कर्मवाच्य कहते हैं। और भाववाच्य अर्थात कि अकर्मक क्रिया का फल यहाँ पे देखने को मिलता है, इसीलिए इसे हम लोग भाववाच्य कहेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अब मुझसे दौड़ा नहीं जाता, यह किस प्रकार का वाच्य है? ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भाववाच्य। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, बाह्य प्रयत्न के अनुसार व्यंजनों के कितने भेद होते हैं? तीन भेद, दो भेद, चार भेद या फिर पांच भेद। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो भेद। बाह्य प्रयत्न के अनुसार व्यंजन के कितने भेद होते हैं? याद रखेंगे ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा दो भेद। कौन कौन से दो भेद हैं? घोष और अघोष। याद रखेंगे बाह्य प्रयत्न के अनुसार व्यंजनों के कितने भेद हैं? दो भेद, घोष और अघोष। मैं लिख देता हूं ताकि आपका याद रहे। दो भेद होते हैं, घोष और अघोष। ठीक है, अघोष।
दोनों ही चीज़ों को याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी घोष अघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश विशेषण दो प्रकार से लिखे जाते हैं शब्दों में और अंकों में, पूर्ण बोधक, अपूर्ण बोधक, गुणवाचक या फिर सर्वनामिक विशेषण। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्ण बोधक विशेषण वैसा विशेषण है जो दो प्रकार से लिखा जाता है, या तो शब्दों में या तो अंकों में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जो क्रिया विशेषण दूसरे शब्दों में प्रत्यय या फिर शब्द जोड़ने से बनते हैं उन्हें डैश क्रिया विशेषण कहते हैं। यौगिक, इसे थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा, यौगिक, मूल या फिर स्थानीय, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यौगिक। ठीक है, जो क्रिया विशेषण दूसरे शब्दों में प्रत्यय या फिर शब्द जोड़ने से बनता है उन्हें क्रिया विशेष, कौन सा क्रिया विशेषण कहा जाएगा? यौगिक क्रिया विशेषण कहा, कहा जाएगा। याद रखेंगे यौगिक क्रिया विशेषण। ठीक है, क्रिया विशेषण के अनेक प्रकार के भेद होते हैं, तो रूप के आधार पर यहाँ पे तीन भेद याद रखेंगे, मूल, स्थानीय और यौगिक। ये यौगिक, मूल और स्थानीय, ये रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के भेद होते हैं। अलग अलग प्रकार से क्रिया विशेषण के भेद है, जैसे कि रचना के आधार पर भी क्रिया विशेषण का भेद होता है। तो यहाँ पे याद रखेंगे रूप के आधार पर क्रिया विशेषण के तीन भेद होते हैं। बहुत अधिक क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन, और इससे संबंधित हमेशा क्वेश्चन रिपीट किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, वर्ण, शब्द और वाक्य के विचार से व्याकरण के मुख्य रूप से कितने भाग होते हैं? तीन भाग, चार भाग, पांच भाग या फिर दो भाग। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आंसर तीन। वर्ण, शब्द और वाक्य के विचार के आधार पर व्याकरण के कितने भेद होंगे? तीन भेद होंगे। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार, ये तीन भेद होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, उन संस्कृत शब्दों को कहते हैं जो प्राकृत भाषा बोलने वालों के उच्चारण से बिगड़ते बिगड़ते कुछ और ही रूप के हो गए हैं, जैसे अच्छा, आज्ञा, मुंह, वंश इत्यादि। तो वैसे कौन से शब्द हैं जो कि संस्कृत शब्दों के हैं, लेकिन वे प्राकृतिक भाषा में बोलते बोलते उसका उच्चारण एकदम से बिगड़ते बिगड़ते वो अलग रूप के हो गए हैं। जैसे कि यहाँ पे उदाहरण भी दिया गया है, अच्छा, आज्ञा, मुंह, वंश, ये सब शब्द कौन से शब्द के कैटेगरी में आता है? तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, अर्ध तत्सम शब्द या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, अर्ध तत्सम शब्द। ठीक है, अर्ध तत्सम शब्द वैसे शब्द होते हैं जो संस्कृत शब्दों को कहा जाता है, लेकिन प्राकृत भाषा में बोलने के कारण यहाँ पे उनका उच्चारण बिगड़ते बिगड़ते अभी ऐसा हो गया है कि उसका रूप ही बदल जाता है। जैसे कि अच्छ, आज्ञा, मोह या फिर वंश, ये सब कौन सा शब्द है? अर्ध तत्सम शब्द के उदाहरण है। तत्सम शब्द कैसे शब्द होते हैं? तत्सम शब्द अर्थात कि संस्कृत शब्दों को जब हम लोग हूबहू हिंदी में उपयोग करते हैं तो वैसे शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। तद्भव शब्द के वैसे शब्दों को कहते हैं जो संस्कृत शब्दों से उत्पन्न हुए शब्द होते हैं, ठीक है। और अर्ध तत्सम शब्द जो संस्कृत शब्दों के ही शब्द होते हैं, लेकिन वे बिगड़ते बिगड़ते अभी उसका रूप ही बदल गया है, ठीक है। तो वैसे शब्दों को अर्ध तत्सम शब्द कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अर्ध तत्सम। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, इन सभी को मैंने पहले भी करवा चुका है। इससे पहले वाले ईयर में 2022 में सभी को मैंने पढ़ा दिया था। आप जाकर के प्लेलिस्ट में वीडियो देख सकते हैं। b.Ed entrance exam का अलग से प्लेलिस्ट है, वहाँ के सारे वीडियोस ही देख लीजिएगा, बहुत अधिक इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, अनुकरणवाचक शब्द किसे कहा जाता है? जो शब्द किसी संस्कृत मूल से निकले हुए नहीं जान पड़ते हैं या फिर पदार्थ के यथार्थ अथवा कल्पित ध्वनि को ध्यान में रखकर जो शब्द बनाए गए हैं, फारसी, अरबी, तुर्की, अंग्रेजी आदि भाषाओं से जो शब्द हिंदी में आए हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुकरणवाचक शब्द किसे कहा जाता है? फारसी, अरबी, तुर्की, अंग्रेजी इत्यादि शब्दों से जो शब्द हिंदी में आए हैं उन्हें हम लोग अनुकरणवाचक शब्द कहते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। डैश धातु वे हैं जो किसी दूसरे शब्द से न बने हो, यौगिक धातु, प्रेरणार्थक धातु, मूल धातु या फिर इनमें से कोई नहीं। तो याद रखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मूल धातु वैसे धातु होते हैं जो दूसरे धातु या दूसरे शब्दों के प्रयोग उपयोग से नहीं बने होते हैं, उन्हें मूल धातु कहते हैं। यौगिक धातु दूसरे शब्दों के सहायता से बनते हैं और मूल धातु याद रखेंगे अपने मूल रूप में होते हैं जो किसी दूसरे शब्द से न बने हो, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। प्रतिदिन, प्रतिपल, प्रत्यक्ष आदि शब्द डैश भाषा के अव्यय भाव समास के उदाहरण है, संस्कृत, हिंदी, उर्दू या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हिंदी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतिदिन, प्रतिपल, प्रत्यक्ष ये शब्द हम लोग हिंदी में उपयोग करते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Hindi. Next question देखते हैं और ये आखिरी क्वेश्चन होगा हिंदी का। डैश क्रिया अर्थ में अनुमतिबोधक क्रिया की विरोधिनी है, अवकाश बोधक, आरंभ बोधक, आवश्यकता बोधक, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अवकाश बोधक क्रिया अर्थ में अनुमति बोधक क्रिया की विरोधिनी है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। हिंदी के टोटल हम लोगों ने पंद्रह क्वेश्चंस को देखे। आप सभी को पता होगा हिंदी का टोटल पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाता है, उसके बाद इंग्लिश का पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाता है और उसके बाद आपका शिक्षण योग्यता का टोटल क्वेश्चन रहता है चालीस और तार्किक योग्यता का भी आपका तीस क्वेश्चन रहता है। ठीक है, तो सारे क्वेश्चन को मैं करवा दूंगा। आज के इस वीडियो के लिए धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और अगर आपने इस वीडियो का अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।